Cmho office bijapur के द्वारा विभिन्न स्वास्थ्य संस्थाओं में तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी के रिक्त पदों हेतु संविदा भर्ती हेतु विज्ञापन जारी किया गया है। आपको बता दें कि वीडियो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला बीजापुर के द्वारा जो वैकेंसी जारी की गई है, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर वैकेंसी जारी की गई है। यहाँ पे जो पहला पोस्ट है, जिस पोस्ट पर वैकेंसी जारी की गई है वो फार्मासिस्ट ग्रेड दो के दस पदों पर भर्ती हेतु विज्ञापन जारी किया गया है। साथ ही पुरुष स्वास्थ्य कार्यकर्ता के चार पद हैं और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के यहाँ पे दस पद पर भर्ती ली जाएगी। लैब असिस्टेंट्स के एक पद हैं, ड्रेसर ग्रेड के तेरह पद और ड्रेसर ग्रेड के तीन पद पर यहाँ पे भर्ती ली जाएगी। ओटी अटेंडेंट के लिए यहाँ पे दो पद हैं, वार्ड बॉय के लिए पाँच पद हैं और साथ ही वार्ड वार्ड आया के यहाँ पे चार पदों पर भर्ती ली जाएगी। उसी प्रकार चौकीदार के दो पद पर भर्ती ली जाएगी और भृत्य के दो पद हैं। मेंस सर्वेंट के एक पद यहाँ पे दिए गए हैं, चतुर्थ श्रेणी के एक पद और धोबी के यहाँ पे दो पद रिक्त हैं। स्वीपर के लिए चार पदों पर यहाँ पे भर्ती ली जाएगी। भर्ती से संबंधित यहाँ पे जिन पदों पर यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आवश्यक शैक्षणिक योग्यता एवं प्रशिक्षण जो मांगी गई है स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे। तो इस पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन से प्राप्त हो जाएंगे, जहां से आप जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है इन पदों पर अप्लाई करने के लिए उसकी इन्फॉर्मेशन आप पीडीएफ से एक बार ज़रूर देख लेवें। और यदि इन पदों पर अप्लाई करना चाहते हैं तो कुछ आवश्यक अनिवार्य अर्हताएँ मांगी गई है, जैसे कि पहला तो आपको इन पदों पर अप्लाई करने के लिए बीजापुर ज़िले का मूल निवासी होना अनिवार्य है। साथ ही आपके पास बस्तर संभाग के अंतर्गत रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है और इन पदों पर अप्लाई करने के लिए आपको आवेदन शुल्क भी देने होंगे। यहाँ पे विकलांग, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति हेतु दो सौ रुपये आवेदन शुल्क हैं और अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी और जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पे चार सौ रुपये फीस पे करने होंगे इन पदों पर अप्लाई करने के लिए। ये जो फीस है उसको आपको जिला स्वास्थ्य समिति बीजापुर के नाम से डीडी यानी कि डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से देय होगा। तो डिमांड ड्राफ्ट बना करके आप ये फीस पे कर सकते हैं। और और अन्य इन भर्ती प्रक्रिया से संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन आपको देखनी हो पीडीएफ से एक बार अच्छे से आप पढ़ लें, उसके बाद ही आवेदन करें। और आवेदन के संबंध में यहाँ पे दिशा निर्देश दी गई है कि आपको अपने आवेदन के साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अटैच करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि आपको आवेदन पत्र के साथ निवास प्रमाण पत्र, रोजगार पंजीयन प्रमाण पत्र, साथ ही जाति प्रमाण पत्र और जितनी भी जिस पद के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो मांगी गई है वो शैक्षणिक योग्यताएं के सारी आपके मार्कशीट और अनुभव है तो एक्सपीरियंस है आपके पास तो अनुभव प्रमाण पत्र, साथ ही अन्य प्रमाण पत्र और एक आपको छोटा लिफाफा भी आपको डालना होगा। यहाँ स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे जो आवेदन करने की अंतिम तिथि है वो बीस नौ दो हज़ार इक्कीस यहाँ पे दी गई है, लेकिन यह जो डेट है वो त्रुटिवश यहाँ पे जारी की गई है। आप जो आवेदन करना चाहते हैं तो 30 सितंबर 2021, ठीक है, यहाँ पे 20 नहीं 30 सितंबर 2021 शाम 5 बजे तक आप पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट द्वारा कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला बीजापुर के नाम से आवेदन जो है वो पोस्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे जो डेट दी गई है वो 20 नौ 2021 है, लेकिन यहाँ पे फिर से एक बार CMHO ऑफिस के द्वारा नोटिस जारी किया गया कि जो आवेदन है वो त्रुटिवश यहाँ पे 20 डेट जो दी गई है वो हो गया है। 30 सितंबर 2021 तक आवेदन किया जा सकता है।
सॉरी तो।
आवेदन फॉर्म का प्रारूप यहाँ पे आपको इस पीडीएफ से प्राप्त हो जाएंगे, स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। ठीक है, इसी आवेदन को फिल करके आपको cmho ऑफिस bijapur में जमा करना होगा। ठीक है, यदि इस आवेदन से रिलेटेड कोई आपको कन्फ्यूज़न डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। I hope video आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेशन आपके काम की होगी, तो वीडियो आप लाइक ज़रूर करें और नए हैं, पहली बार आए हैं हमारे चैनल में तो इस तरह से जॉब रिलेटेड और अन्य इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि जो भी इन्फॉर्मेशन आगे आती है वो आपको प्राप्त होती।